नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नम्रता अगर आप नॉन्वेज के शौकीन हैं तो इस खबर को ध्यान से सुनिएगा दरसल आज हम ये खबर खास उन्हीं लोगों के लिए लेकर आए हैं जो नॉन्वेज शौक के साथ साथ अपनी सेहत बनाने के लिए भी खाते हैं यू तो महसारी खाने में मटन, चिकन और मचली को शामिल किया जाता हैं लेकिन हर नॉन्वेज खाने वाले के लिए ये भी जानना बेहत जरूरी है कि इन में से क्या खाना उनकी सेहत के लिए सबसे ज्यादा फाइदेमन है आज हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि मटन, चिकन और मचली में से क्या खाना आपकी सेहत पर अच्छा असर डालेगा सबसे पहले बात करते हैं मटन की देखिए मटन खाने के यू तो कई फाइदे हैं लेकिन कई नुकसान भी है अब जैसे जो लोग बहुत ज्यादा फिजिकल एक्सेसाइजिस करते हैं, दोडते हैं, भागते हैं, जिम जाते हैं वो इसका सेवन करें तो बहुत फाइदा होगा कहते हैं मटन खाने से दिमाग भी तेज होता है अमूमन मटन खाने की सलहा खिलाडियों को, पहलवानों को, मजदूरों को, बॉडि बिल्ड रो और जिम ट्रेनर्स को दी जाती है मटन में विटामिन B12 और जिंक भरपूर मातरा में होता है गर्बवती महिलाओं को भी मटन खाने की सलहा दी जाती है हाला कि अगर आप ज्यादा वर्काउट नहीं करते हैं तो फिर मटन खाने से शरीर में गर्मी बढ़ने की भी संभावना होती है मटन का ये भी नुकसान है कि इसमें कोलेस्टरॉल बहुत ज्यादा होता है इसलिए दिल की बीमारी का खत्रा हमेशा बना हैता है डाबिटीज के रोग्यों को तो मटन का सेवन बिलकुल नहीं करना चाहिए अब बात करते हैं चिकन की कहा जाता है चिकन के कई फाइदे होते हैं भरपूर मात्रा में मिलने वाले प्रोटीन से शारिरिक विकास होता है मास पेशियां मजबूत होती है रिपोर्ट्स बताती हैं कि चिकन खाने वाले स्ट्रेस, डिप्रेशन और सिर्दर्ट से दूर रहते हैं इन समस्याओं से जूज रहे लोगों को डॉक्टर्स चिकन सूप पीने की सलहा देते हैं चिकन में सेलेनियम होता है जो थाइराइड, हार्मोन्स, मेटाबॉलिजम और इम्म्यूनिटी को ठीक रखता है ये भी कहा जाता है कि इससे मुटापा भी कंट्रोल में रहता है इसके सेवन से कोलेस्ट्रोल भी नहीं बढ़ता दिल की बेमारियों से ये बचाता है और अब बात मचली की अगर आप मचली खाते हैं तो ये आपको हर तरह से फाइदा पहुचाती है मटन और चिकन के मुकाबले मचली से बहुत ज्यादा प्रोटीन होता है मचली से एक नहीं, दो नहीं बलकि कई तरह के विटामिन्स आपको मिल सकते हैं इसके अलावा मचली में ओमेगा 3 फाटी आसिट भी होता है रिपोर्ट्स बताती हैं कि मचली खाने वाले के शरीर में इसका बेहत पॉजिटिव इफेक्ट देखा जाता है मचली खाने से ब्रेस्ट कैंसर का खत्रा कम होता है इतना ही नहीं आपकी तवचा और आपके बालों को भी भरपूर फाइदा होता है तो इस खबर के बाद कॉमेंच करके आप हमें ज़रूर बताएगा कि आप क्या खाने के शौकीन हैं और इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है